Hello everyone, welcome to Quant Study. ये है हमारी क्लास टू J&K GEOGRAPHY की, और जैसा कि आप सब जानते हैं ज्योग्राफी का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है रिवर सिस्टम। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट रिवर सिस्टम समझाऊंगा एंड ये एक वीडियो आपके हर एक स्टेट लेवल एग्जाम में बहुत ही काम आएगी। लेकिन आज हम थोड़े अलग वे में स्टार्ट करेंगे। आज मैं वीडियो के स्टार्ट में आपसे चार क्वेश्चंस पूछूंगा जिनका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करना है, बट इन क्वेश्चंस का आंसर वीडियो के अंदर ही है, तो अगर आप वीडियो कंप्लीटली देखोगे तो आपको आंसर्स भी पता लग जाएंगे। अच्छा, कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो रही थी रिगार्डिंग प्लेलिस्ट, तो मैं वो भी क्लियर कर देता हूँ। देखो, इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो थर्टीएथ जून है, तीस जून को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तब मैं और SHRADDHA ma'am GENERAL AWARENESS subject को कवर कर रहे हैं और JKSSB class fourth GENERAL AWARENESS नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पे। आप लोगों को प्लेलिस्ट में जाकर JKSSB class fourth GENERAL AWARENESS वाली प्लेलिस्ट में जाना है और वहाँ से लेक्चर्स को पढ़ना है। फिलहाल मैं आपको J&K की GEOGRAPHY पढ़ा रहा हूँ और ये मेरी क्लास सेकेंड है। इसी तरीके से SHRADDHA मैम आपको इंडियन GEOGRAPHY पढ़ा रहे हैं। आज थर्टीएथ जून है और मैम ने class one of Indian GEOGRAPHY already डाल दी हुई है। इस तरीके से और भी प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पे, जैसे JKSSB class fourth maths जो कि NITIN सर और VISHAL सर करवा रहे हैं, फिर JKSSB class fourth reasoning जो GOMINI मैम करवा रहे हैं, एंड फिर है JKSSB class fourth English जो अंबिका मैम करवा रहे हैं। तो कंप्लीट सिलेबस आपको करवा रहे हैं। आपने करना क्या है, आपने रोज़ दो बजे, चार बजे एंड छः बजे चैनल पे पढ़ने के लिए आ जाना है बस। चलिए अब शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जिसका जवाब आपको वीडियो में ढूंढना है वो है what is the annual flow of Indus river. Indus river का एनुअल फ्लो कितना है, ये क्यूबिक किलोमीटर में मेंशन्ड है इस वीडियो में, और थोड़ी हिंट और दे देता हूँ, टू हंड्रेड प्लस समथिंग है ये। क्वेश्चन टू है what is the name of the World Bank initially. World Bank को इनिशियली किस नाम से बुलाया जाता था। थर्ड क्वेश्चन है Vaith is the name of which river. And question fourth है Zanskar is a tributary of which major river. तो ये चार क्वेश्चंस हैं, इनका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करना है। और संडे को आपका पहला क्विज होगा शाम पाँच बजे, जिसका टॉपिक होगा Indian GEOGRAPHY, J&K GEOGRAPHY, percentage ratio proportion plus GOMINI ma'am and Ambika ma'am जितना जितना सिलेबस कंप्लीट करवाएंगे वो। ये सारा क्विज जो होगा ये Telegram चैनल पे होगा, जिसका लिंक मैंने नीचे कमेंट बॉक्स में दे दिया है। अब सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इंडस वाटर ट्रीटी के साथ, फिर उसके JKSSB के एमसीक्यूज देखेंगे, प्लस और मेजर रिवर्स और उनके एमसीक्यूज जो JKSSB में आए हुए हैं उनको देखेंगे। चलिए अब लेक्चर स्टार्ट करते हैं।
इससे पहले मैं बताऊं कि इंडस वाटर ट्रीटी है क्या, सबसे पहले देख लेते हैं कि इंडस रिवर है कहाँ पर। देखिए इंडस रिवर बहुत बड़ी है, इनफैक्ट गंगा एंड ब्रह्मपुत्र से भी बड़ी है। इंडस रिवर 3180 किलोमीटर की है, जबकि गंगा 2525 एंड ब्रह्मपुत्रा रिवर 2800 किलोमीटर की है। ओके, तो ध्यान से देखिएगा आप, ऊपर यहाँ चाइना है, तो चाइना में यहाँ पर है हमारे पास तिब्बत, ठीक है। तिब्बत में हमारे पास फेमस है कैलाश माउंटेन्स, और कैलाश माउंटेन्स में हमारे पास यहाँ पर कैलाश मानसरोवर। तो यहाँ से इंडस रिवर निकलती है और नॉर्थ वेस्ट ट्रेवल करते हुए इंडिया में एंटर करती है कहाँ पे, लद्दाख में, ठीक है। लद्दाख में एंटर करने के बाद ये जाती है गिलगिट बाल्टिस्तान, जो कि पाक ऑक्यूपाइड KASHMIR है। वहाँ से फिर ये पूरा पाकिस्तान से बहते हुए पहुँचती है कहाँ, कराची, और कराची से ये निकलती है कहाँ पे, अरेबियन सी में बह जाती है। कहाँ पे, अरेबियन सी में बह जाती है। इस मैप से आपको थोड़ी और बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। जो इंडस रिवर है हमारे पास, ये देखिए यहाँ पे, ये कहाँ एंटर कर रही है, कहाँ पे, गिलगिट बाल्टिस्तान एंटर कर रही है। और ये है झेलम, चिनाब और सतलुज रिवर। ये इंडस रिवर में कहाँ मीट कर रही है, यहाँ पर। इस पॉइंट का नाम है मिथान कोट। क्या नाम है इसका, मिथान कोट। तो पाकिस्तान में कहाँ मिलती हैं तीनों, मिथान कोट में मिल जाती है इंडस रिवर में, ठीक है। और ये इंडस रिवर कहाँ जाके, कराची के थ्रू कहाँ निकल रही है बाहर, अरेबियन सी में। तो ये टेक्स्ट है जो जो मैंने अभी तक आपको समझाया है उसका 3180 इसकी लेंथ है। तो बेसिकली इंडस रिवर पाकिस्तान के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ का इरिगेशन, कल्टीवेशन, इवन की जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स वहाँ चलते हैं उसके लिए पाकिस्तान के लिए ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है। तो जब इंडिया एंड पाकिस्तान आज़ाद होते हैं तो पाकिस्तान के पास बहुत बड़ा हिस्सा रिवर बेसिन का चले जाता है और इंडिया के पास जो सोर्स है इंडस रिवर का वो आ जाता है। और पाकिस्तान को डर होता है कि इंडिया के पास सोर्स है रिवर का, तो कभी ना कभी आगे अगर इंडिया सोर्स बंद कर दे तो पाकिस्तान में वाटर सप्लाई नहीं आ पाएगी इंडस रिवर की। तो अब यहाँ से शुरू होती है इंडस वाटर ट्रीटी की कहानी। पाकिस्तान का मेन कंसर्न ये था कि अगर इंडिया इन पर डैम्स बना ले तो वाटर सप्लाई ईजिली कट हो जाएगी, और अगर कभी वॉर होती है तो भारत ईजिली इन रिवर्स को डाइवर्ट कर सकता है। और जब इंडस रिवर को लेके इंडिया एंड पाकिस्तान के रिलेशंस ख़राब होने शुरू हो गए तो इधर एंट्री होती है वर्ल्ड बैंक की।
उस समय वर्ल्ड बैंक का नाम IBRD था, that is International Bank for Reconstruction and Development. और फाइनली 19 सितंबर 1960 में ट्रीटी साइन हो जाती है। तो अब इस ट्रीटी में था क्या? Basically Ravi, Sutlej and Beas river का कंट्रोल इंडिया को दिया गया and Jhelum, Chenab and Indus river का कंट्रोल पाकिस्तान को दिया गया। साथ ही साथ भारत को ये कहा गया था कि पाकिस्तान को अगले 10 सालों के लिए रावी, सतलुज एंड ब्यास रिवर का भी पानी इस्तेमाल करने को दिया जाए, कॉज उस वक्त पाकिस्तान में कनाल सिस्टम डेवलप नहीं था। और भारत ने उधर भी उदारता दिखाते हुए इसे भी एग्री किया और पाकिस्तान के लोगों के खातिर भारत ने अपना पानी अगले 10 सालों के लिए इस्तेमाल करने के लिए दिया पाकिस्तान को। इससे पता चलता है कि हमारे देश का पार्टीशन तो हुआ ही था, लेकिन साथ ही साथ रिवर्स का भी पार्टीशन हो गया था। अब आज के समय में भी भारत और पाकिस्तान में इस रिवर्स को लेके इशू है। देखिए, आपको समझना होगा कि जिन रिवर्स का कंट्रोल पाकिस्तान को दिया गया था वो रियलिटी में भारत से होके जा रही हैं और इधर के लोगों को नेचुरली वो इफ़ेक्ट करती हैं। इवन इंडस वाटर ट्रीटी में भी क्लॉजेज हैं जहाँ पे मेंशन है कि जिन रिवर का कंट्रोल पाकिस्तान को दिया गया है उन पे भी भारत कुछ हद तक अपना यूजेज दिखा सकता है। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो कुछ मेन हाईलाइटेड इश्यूज इन रिवर्स को लेकर रहे हैं उनमें से एक था the Tulbul navigation project. Tulbul T U L B U L, ठीक है। ये प्रोजेक्ट बेसिकली वुलर लेक पे बनाया जाना था जो कि बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, Kashmir वैली की। बेसिकली इस प्रोजेक्ट से झेलम में जो फ्लो है उसको इंक्रीज किया जाना था और इंडिया का मेन पर्पस ये था कि जब झेलम रिवर में सूखा आए तब भारत को कुछ हद तक इस प्रोजेक्ट के थ्रू आराम मिले, क्योंकि नेचुरली मैंने आपको बताया कि भारत भी इन रिवर्स का पानी को इस्तेमाल करता है, भारत के लोग जो आसपास बसे हुए हैं इन रिवर्स के वो यूज़ करते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने इस पर भी ऑब्जेक्शन की और इसको इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल्स में वो ले गया और आज तक ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो पाया। एक और फेमस प्रोजेक्ट था बगलिहार प्रोजेक्ट, जिसका डिस्प्यूट 1999 में शुरू हुआ था और 2010 में जाके सॉल्व हुआ था। तो बेसिकली इस ट्रीटी का नुकसान ये था कि अल्टीमेटली इंडिया को सिर्फ 19.48% पानी मिलता है, जबकि पाकिस्तान मोर देन 80% इन पानी को यूज़ करता है, इन रिवर के पानी को यूज़ करता है। और ये हाल तब है जब ये सारी रिवर्स इंडिया से होके जा रही हैं। और आप एक तरफ देखिए चाइना, जहाँ से ब्रह्मपुत्र आती है, चाइना उस पर लगातार डैम्स बना रहा है।
2011 की US Senate Foreign Relations Committee की रिपोर्ट के अनुसार इंडस वाटर ट्रीटी दुनिया में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल ट्रीटी है। वो इसीलिए क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान में अभी तक तीन वॉर्स हो चुकी हैं, 65, 71 और 99 की, लेकिन फिर भी इंडिया ने कभी भी इंडस वाटर ट्रीटी का वायलेशन नहीं किया और कभी भी यहाँ से पानी नहीं रोका पाकिस्तान के लिए। अब देखते हैं JKSSB में कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं इस पर। वैसे मैंने आपको पूरी इंडस वाटर ट्रीटी आराम से समझाई है, आई होप आप सारे आंसर्स अब आराम से कर पाएँ। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कौन मीडिएटर बना था इंडस वाटर ट्रीटी का, पहला क्वेश्चन है, तो आंसर है World Bank. Indus water treaty कब साइन हुई थी? ये 19 सितंबर 1960 में साइन हुई थी। Who were the signatory of Indus Water Treaty? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड जनरल अयूब खान ने साइन की थी। जब ये ट्रीटी साइन हुई थी तो वर्ल्ड बैंक के उस समय कौन प्रेसिडेंट थे? तो E R Black was the president of World Bank at the time of the signing of this treaty. India control which rivers in Indus Water Treaty? तो इंडिया ईस्टर्न रिवर्स को कंट्रोल करता है और ईस्टर्न रिवर्स है हमारे पास रावी रिवर, सतलुज रिवर और Beas river. Who gave the concept of the Indus Water Treaty? तो इंडस वाटर ट्रीटी का कंसेप्ट दिया था डेविड लेनिनथल ने। Pakistan control which river in the Indus Water Treaty? तो पाकिस्तान का कंट्रोल वेस्टर्न रिवर्स पे है और वेस्टर्न रिवर्स है चिनाब, झेलम और इंडस रिवर। हम देख लेते हैं कि इंडस रिवर की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं। सबसे पहले इसका नाम, इसका जो अदर नेम है वो है सिंधु रिवर। ये सिंधु रिवर के नाम से भी जानी जाती है। इसका ओरिजिन है कैलाश मानसरोवर, जो हमने देखा था तिब्बत मैप में, हमने देखा था कि तिब्बत में कैलाश मानसरोवर से निकलती है रिवर। इसकी लेंथ है 3180 किलोमीटर और ये one of the largest lake है इन एशिया। आप देखिए जो गंगा हमारी रिवर है वो 25, 25 किलोमीटर की है एंड जो हमारी ब्रह्मपुत्रा है, ब्रह्मपुत्रा उसकी लेंथ है 2800 किलोमीटर। तो उस हिसाब से आप देखिए कितनी बड़ी रिवर है ये। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, झेलम, चिनाब, सतलुज, रवि, ब्यास और श्योक तो मैंने आपको समझा दी है। अच्छा, श्योक बहुत, श्योक नहीं समझाई है, ये मैं वीडियो के एंड में समझाऊंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है। गोमल, अंस्कार और सुरु, ये तीन ट्रिब्यूटरीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पेपर में पूछी जा सकती हैं। JKSSB में पहले भी क्वेश्चन इसके रिगार्डिंग आए हुए हैं, तो आप इन तीन रिवर्स को भी इंपॉर्टेंट मान के चलें और इनको याद करें। श्योक रिवर जो हमने पीछे पढ़ा, इंडस रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है, इसको हम थोड़ा सा डिटेल में और पढ़ेंगे क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं JKSSB में। देखिए सबसे पहले इसका नाम क्या है, इसका नाम है रिवर ऑफ डेथ। क्वेश्चन आपको आएगा कि रिवर ऑफ डेथ किसको कहते हैं, तो श्योक रिवर को कहते हैं। ये कहाँ से निकलती है? डिस्प्यूटेड एरिया ऑफ लद्दाख से निकलती है, रिमो ग्लेशियर है।
क्या है? रिमो ग्लेशियर यहाँ से निकलती है। लेंथ है इसकी 550 किलोमीटर। ये नुब्रा रिवर इसकी ट्रिब्यूटरी है और ये निकलती कहाँ से है? नुब्रा रिवर, ये सियाचिन ग्लेशियर जो है ये वहाँ से निकलती है। नेक्स्ट रिवर है हमारे पास झेलम रिवर। मैं आपको प्रॉपर सीक्वेंस में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। मैंने आपको सीक्वेंस बताया था पीछे मैप में। पहले आती है इंडस, फिर झेलम, चिनाब, फिर आर बी एस, ठीक है। आर बी एस ये तीनों रिवर इंडिया के कंट्रोल में है, रवि, ब्यास एंड सतलुज, ठीक है। इसको अगर आपको याद नहीं रहता तो इसको कर लो रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड, ठीक है। रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड याद रहेगा, उस हिसाब से आप आर बी एस बना लेना, ठीक है। अब इसका नाम क्या है? इसका जो अदर नेम है उसका नाम है वेथ। ये वेथ नाम से जानी जाती है। संस्कृत में आप इसे वितेस्ता भी बोल सकते हैं। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि संस्कृत में क्या नाम है, तो संस्कृत में नाम है वितेस्ता। ये वरिनाग स्प्रिंग में निकलती है अनंतनाग में, और 725 किलोमीटर इसकी लेंथ है। ट्रिब्यूटरीज है इसकी लिद्दर रिवर एंड किशन गंगा। जो किशन गंगा है इसका नाम दूसरा है नीलम रिवर। बेसिकली पाकिस्तान में इसे नीलम रिवर कहा जाता है और इंडिया में इसे हम किशन गंगा बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास Chenab river, one of the most important rivers. इसका अदर नेम है चंद्रभागा, ठीक है। चंद्रभागा क्यों है? क्योंकि ये दो रिवर से मिलकर बनी है, एक चंद्र रिवर है और एक भागा रिवर है। लाहौल और स्पीति जगह है हिमाचल प्रदेश में, जहाँ से इसका ओरिजिन है, जहाँ से निकलती है, ठीक है। लेंथ है इसकी 960 किलोमीटर और Bhaga river and Chandra river tributaries हैं एंड साथ ही साथ तवी रिवर भी इसकी ट्रिब्यूटरी है। नेक्स्ट रिवर है हमारे पास रावी रिवर। ये रिवर नाम इरावती है, ठीक है। दूसरा नाम इसका इरावती है। ये चंबा डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। चंबा डिस्ट्रिक्ट है कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट है कि इसकी लेंथ है 720 किलोमीटर और जो ट्रिब्यूटरी इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन काफ़ी बार आया है तो ये इंपॉर्टेंट है। ज़ंस्कार रिवर जो है ये इसकी ट्रिब्यूटरी है और इसकी अपने में लेंथ है 338 किलोमीटर। नेक्स्ट है हमारे पास सतलुज। सतलुज रिवर का जो दूसरा नाम है वो है सताद्री, ठीक है। सताद्री इसका दूसरा नाम है। ये निकलती कहाँ से? लेक रक्षा स्थल, ये तिब्बत में ही है, कैलाश माउंटेन्स में, और इसकी लेंथ कितनी है? 1450 kilometre. Baspa river and Son river इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। तवी रिवर इसका नाम है सूर्यपुत्री एंड, uh, ये निकलती कहाँ से? कैलाश कुंड ग्लेशियर से। इसकी लेंथ है 141 किलोमीटर और ये ट्रैवल करती है पूरी JAMMU सिटी, देन ये एंटर कर देती है चिनाब और फिर ये एंटर करती है कहाँ पे? पाकिस्तान।
Next is Beas river. इसके बारे में ज़्यादा कुछ पूछा जाता नहीं है JKSSB में। ज़्यादा से ज़्यादा आपसे इसकी लेंथ पूछ ली जाएगी जो कि 470 किलोमीटर है। और पूछ सकते हैं कि इंडस डॉल्फिन कहाँ पाई जाती है, तो इंडस डॉल्फिन व्यास रिवर में पाई जाती है। दैट्स इट, इससे ज़्यादा इसके बारे में कुछ नहीं पूछा जाएगा।
तो इस वीडियो से इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you and God bless you all.